नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari चैनल में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, तीन लाख उनतालीस हजार में थंब इम्प्रेशन मैनेज कराने पहुंचा फर्जी शिक्षक धराया। दरभंगा से ये न्यूज आ रही है। बहेरी के प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी ने एफआईआर दर्ज कराई। ये बड़ी अपडेट हम सभी के बीच में लगातार आ रही है कि के के पाठक जी ने जो थंब इम्प्रेशन की बात पूरे राज्य के लिए लागू किया है कि भैया आप यदि सही है तो आपने जो परीक्षा के समय में थंब दिया था, क्या अभी जो मिलान किया जा रहा है वही थंब आप अभी भी दे रहे हैं? तो इसका मिलान पूरे राज्य में चल रही है और लगातार आप देख रहे होंगे कि जो फर्जी अभ्यर्थी पकड़े जा रहे हैं उनको जेल में डाला जा रहा है। तो ये लहरियासराय थाना पुलिस ने बुधवार की देर शाम ML academy school thumb impression जांच केंद्र से पहले चरण में bpsc से नियुक्त फर्जी शिक्षक देवेंद्र कुमार महतो एवं देवेंद्र के बदले में परीक्षा देने वाले नवीन कुमार को तीन लाख उनतालीस हजार रुपये के साथ गिरफ्तार कर लिया। थाना अध्यक्ष कुमार कीर्ति ने बताया कि मामले में बहेरी के प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी कृष्ण कुमार ने एफआईआर दर्ज कराई है। फर्जी शिक्षक देवेंद्र कुमार महतो के बैग से प्रतिनियुक्त दंडाधिकारी ने तीन लाख उनतालीस हजार रुपये बरामद किए। देवेंद्र बायोमेट्रिक मिलान में अपनी जगह नवीन का थंब इम्प्रेशन को मैनेज करने के लिए आया था। थाना अध्यक्ष ने बताया कि प्राथमिकी में कहा गया है कि बहेरी के खराड़ी मध्य विद्यालय के लिए चयनित शिक्षक देवेंद्र कुमार महतो की लिखित परीक्षा उनके बदले नवीन कुमार ने दी थी और इससे उनका चयन bpsc की ओर से प्रथम चरण में ली गई परीक्षा में हुआ था। चयनित शिक्षक का बायोमेट्रिक सत्यापन एमएल एकेडमी स्कूल में होना था। शिक्षक देवेंद्र का आधार संख्या आप सभी के सामने में है, bpsc का रोल नंबर आप सब आप सभी के सामने में है, टीचर आईडी भी यहां पर दिया गया है और बायोमेट्रिक मिलान हुआ और ना ही फोटो का मिलान हुआ। पूछताछ के क्रम में अभ्यर्थी ने स्वीकार किया कि उनके साथ आए नवीन कुमार ने उसकी जगह पर परीक्षा दी थी। नवीन कुमार ने भी लिखित रूप से स्वीकार किया है कि वह देवेंद्र कुमार की जगह पर परीक्षा में बैठे थे। बायोमेट्रिक सत्यापन के दौरान यह पाया गया कि नवीन कुमार ही परीक्षा में बैठे थे, उनका फोटो का भी मिलान हो गया है। तो देखिए, इस बार के के पाठक जी एक भी फर्जी शिक्षक को नहीं रहने देंगे, चाहे वो कुछ भी हो जाए। अचानक से उन्होंने ऐसी नीति लाई है जिसके एवज में जो भी फर्जी साथी हैं हमारे, वो धरे जा रहे हैं, जेल भी जा रहे हैं, चाहे वो कितनी ही संख्या क्यों ना हो, चाहे वो दो हज़ार हो, पाँच हज़ार हो, एक हज़ार हो। लेकिन जो के के पाठक जी ने यहाँ पर रणनीति अपनाई है उसमें जो फर्जी शिक्षक अभ्यर्थी हैं वो फेल नज़र होते आ रहे हैं। चाहे वो परीक्षा में पास कर गए हों, लेकिन अपने आप को सत्यापित नहीं करवा पा रहे हैं, अपने आप को यहाँ पर फेल नजर आ रहे हैं। तो आप बने रहिए all TET taiyari चैनल के साथ। लेटेस्ट अपडेट शिक्षा विभाग से कहीं से भी हमें प्राप्त होती है तो आप सभी के बीच में लाने की मैं पूरी कोशिश करता हूं। ये बात आप सभी ने देखा होगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सधन्यवाद साथियों।